कितनी खतरनाक है एमजॉन के जंगलों में लगी आग एमजॉन के रेन फॉरेस्ट यानि वर्शावन इन दिनों भीशन आग की चपेट में है दक्षिन अमेरिका के ब्राजील में मौजूद ये दुनिया का सबसे बड़ा वर्शावन है दुनिया की कुल ऑक्सिजन का 20 प्रतिशत हिस्सा एमजॉन के जंगलों से पैदा होता है इसलिए इसको दुनिया का फेपड़ा भी कहा जाता है मगर ये जंगल पिछले दो हफ्तों से लगातार जल रहा है इससे इतना धुआ उठा है कि ब्राजील का साव पाउलो शहर अंधेरे में डूब गया है ब्राजील के कई राजे फिलहाल इस धुएं की चपेट में है ब्राजील की स्पेस एजन्सी के मुताबिक इस साल अमजोन में सबसे ज्यादा आग लगने की घटनाएं हुई है केवल जनवरी से अगस्त के बीच आग लगने की करीब 73,000 घटनाएं सामने आ चुकी है पिछले साल के मुकाबले ये 83 प्रतिशत जादा है पर्यावरन कार्यकरता ताजा हालात के लिए ब्राजील के राश्वपती जेयर बॉल्सोनारू को जिम्मेदार मानते है बॉल्सोनारू की नीती में एमजोन के जंगल वाले इलाके में खेती और खनन करना शामिल है शोदकरताओं का कहना है कि गर्मी के मौसम में आग तेजी से पहलती है लेकिन आग हमेशा इंसानों द्वारा ही लगाई जाती है चाहे वो जान बूच कर आग लगाएं या दुरघटना वर्ष उनसे ऐसा हो जाए ये जंगल प्रित्वी को ग्लोबल वामिंग से बचाय रखने में बड़ी भूमिका निभाते है मगर विकास की नाम पर इनकी भी आहूती दी जा रही है अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे शेर कीजिए और हमारे फेस्बुक पेज को लाइक और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें